नमस्कार बच्चों, गुड इवनिंग, राम राम सा, क्या हाल है? बढ़िया होंगे। और हम सेल के बारे में पढ़ रहे थे, सेल में गुणसूत्र चल रहे थे और गुणसूत्र में आपको मैं लास्ट बता रही हूँ। अब गुणसूत्र की खोज बता दी थी मैंने आपको, संरचना भी बता दी थी, गुणसूत्र के बारे में ये भी बता दिया था डिजीज कौन कौन सी होती है। कायिक गुणसूत्र के रोग मैंने आपको तीन बताए थे, Patau syndrome, Edward syndrome, Down syndrome. लिंग गुणसूत्र के रोग मैंने आपको दो बताए थे, कौन कौन से? एक तो टर्नर सिंड्रोम और एक क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, तीसरा था अपराधी या जैकब सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम का उल्टा आपको क्लाइनफेल्टर में करना था। टर्नर हमेशा महिलाओं में, तो क्लाइनफेल्टर हमेशा पुरुष में। टर्नर सिंड्रोम में एक एक्स की कमी, क्लाइनफेल्टर में एक एक्स की वृद्धि। टर्नर सिंड्रोम चौवालीस प्लस एक्स जीरो और क्लाइनफेल्टर चौवालीस प्लस डबल एक्स वाई। अपराधी सिंड्रोम चौवालीस प्लस ट्रिपल एक्स और पुरुष में अपराधी सिंड्रोम चौवालीस plus X double Y. Patau, Edward, Down syndrome आपको याद हो ही गए थे, मैंने आपको ट्रिक बता दी थी। इसके बाद में देखो अपन पढ़ रहे हैं गुणसूत्र की जो एनाफेज, जब सेल डिवीजन होगा ना, अपन सेल डिवीजन पढ़ेंगे भी। सेल डिवीजन के अंदर गुणसूत्र होते हैं ना, वो डिवाइडेशन होता है तो अलग-अलग आकृतियां बनती हैं उनकी। तो गुणसूत्र की आकृति पढ़ रहे हैं अपन, गुणसूत्र की आकृति या शेप ऑफ क्रोमोसोम। गुणसूत्र की पहली बात तो संरचना का अध्ययन पूछे ना आपसे, गुणसूत्र की संरचना का अध्ययन कोशिका विभाजन की कौन सी अवस्था में किया जाता है? तो मेटाफेज अवस्था में, ये मैंने आपको लिखाया था। गुणसूत्र की आकृति का अध्ययन कौन सी अवस्था में किया जाता है? तो आकृति का अध्ययन कोशिका विभाजन की एनाफेज अवस्था में किया जाता है। समझ गए क्या? गुणसूत्र की आकृति या शेप का अध्ययन कोशिका विभाजन की कौन सी अवस्था में? एनाफेज अवस्था में किया जाता है। समझ गए? तो दो चीजें आप याद रखो, गुणसूत्र की संरचना का अध्ययन तो मेटाफेज, गुणसूत्र की आकृति का अध्ययन एनाफेज। अब आकृतियां कौन-कौन सी बनती हैं उस आधार पर चार प्रकार के गुणसूत्र होते हैं। एक तो होता है मेटासेंट्रिक, मेटासेंट्रिक ये आरएस लेवल का मैटर है, मेटासेंट्रिक। सेकंड है सब मेटासेंट्रिक, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक। चार प्रकार की गुणसूत्र की आकृतियां बनती हैं सेल डिवीजन के दौरान। तीसरा होता है एक्रोसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक। और फोर नंबर पर होता है टीलोसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक। समझ गए? तो गुणसूत्र की कितनी प्रकार की आकृतियां बन गई? चार प्रकार की, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक। ये सारे जो नाम है ना, गुणसूत्र की संरचना में मैंने आपको बताया था, ऐसा चित्र में रफली बना के बता देती हूँ आपको। ये बीच में मैंने जो बनाया था इसका नाम अपन ने क्या लिखा था? हाँ सही बोल रहे हो, ये था सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर को ही क्या बोलते हैं? काइनेटोकोर। इसी को ही क्या बोलते हैं? प्राथमिक संकीर्णन। तो ये सारी जो आकृतियां हैं ना, ये सेंट्रोमियर की पोजीशन के आधार पर बन रही हैं। तो पहली बात तो गुणसूत्र की आकृति का अध्ययन कोशिका विभाजन की कौन सी अवस्था में? एनाफेज अवस्था में। गुणसूत्र की आकृतियां किसके बेस पर बन रही हैं? सेंट्रोमियर के आधार पर या सेंट्रोमियर के बेस पर। तो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ सेंट्रोमियर की स्थिति, सेंट्रोमियर की स्थिति, लोकेशन ऑफ सेंट्रोमियर। और सेंट्रोमियर की स्थिति कहाँ कहाँ पर होगी उसके आधार पर कैसी कैसी आकृति बनी, तो वो अपन इस कॉलम में लिखेंगे कि ये वाली आकृति बनी है। इतना आप समझ गए होंगे। देखो मेटासेंट्रिक, मेटासेंट्रिक में सेंट्रोमियर होता है बिल्कुल बीच में, बीच में ऐसा, और इससे कौन सी आकृति बनती है? वी शेप आकृति बन जाती है। गुणसूत्र मेटासेंट्रिक अवस्था में सेंट्रोमियर गुणसूत्र के बिल्कुल बीच में होता है और वी शेप आकृति बनती है। सब मेटासेंट्रिक में मध्य से थोड़ा ऊपर, मध्य से थोड़ा ऊपर, मध्य से ऊपर, और मध्य से थोड़ा ऊपर है तो बीच में तो ऐसा था ना, तो ये थोड़ा ऊपर ऐसा बनेगा और आकृति कहलाती है जे या एल शेप। आकृति होती है जे या एल शेप। एक्रोसेंट्रिक में सेंट्रोमियर, एक्रोसेंट्रिक में होता है सिरे से या एंड पार्ट से थोड़ा सा निकट। जैसे ये लास्ट पार्ट है ना, लास्ट पार्ट पे तो सेंट्रोमियर होता है टीलोसेंट्रिक में, टीलो यानी होता है सिरा। जब सेंट्रोमियर सिरे पर होता है तो टीलोसेंट्रिक, और सिरे के थोड़ा सा निकट है, सिरे के निकट है तो कौन सा होता है? एक्रोसेंट्रिक। तो सिरे के या एंड पॉइंट के निकट, सिरे के निकट, तो वो कौन सा होता है? एक्रोसेंट्रिक। और एक्रोसेंट्रिक में कौन सी शेप बनती है? Rod shape. टीलोसेंट्रिक में सेंट्रोमियर होता है एंड पॉइंट पर, सिरे पर, ये सिरे पर दिख रहा है ना लास्ट पॉइंट पर, और ये आकृति कहलाती है आई शेप।
समझ गए? देखो, गुणसूत्र की आकृति का अध्ययन कोशिका विभाजन की एनाफेज अवस्था में, इसमें चार प्रकार की गुणसूत्र की आकृतियां बनी, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टेलोसेंट्रिक। इसमें सेंट्रोमियर बीच में, इसमें बीच से ऊपर, इसमें लास्ट एंड पॉइंट के निकट और इसमें बिल्कुल एंड पॉइंट पर। और जब सेंट्रोमियर एंड पॉइंट पर होता है तो आई शेप, और एक्रोसेंट्रिक में रॉड शेप, सब मेटासेंट्रिक में जे या एल शेप और मेटासेंट्रिक में वी शेप आकृति बनती है। समझ गए? तो दो क्वेश्चन यहाँ पर बन रहे हैं। पहला तो आकृति का अध्ययन कोशिका विभाजन की कौन सी अवस्था में? Answer anaphase. सेकंड है गुणसूत्र की आकृतियां किसके आधार पर बनी है? तो आंसर सेंट्रोमियर। फिर आकृतियों के आधार पर गुणसूत्र कितने प्रकार के हो गए? चार। और फिर तो ये तो पूछ सकते हैं कि किसमें सेंट्रोमियर कहां पर होता है। इतना आप समझ गए होंगे। एक बार मैं आपको इसको डायग्राम से भी दिखा देती हूँ। देखो ये रहा, देखो इधर मेटासेंट्रिक में सेंट्रोमियर बिल्कुल बीच में है ना, तो ये ये तो नॉर्मल क्रोमोसोम का डायग्राम है, ये तो अपन पढ़ भी चुके थे। ये मेटासेंट्रिक कंडीशन है जिसमें सेंट्रोमियर बिल्कुल बीच में होता है और इसको यूं करके बनाएंगे ना तो फिर ये वी शेप ही बनेगा। और सब मेटासेंट्रिक में बीच से थोड़ा पास में, मध्य के निकट, सब मेटासेंट्रिक होता है मध्य के निकट, और इसमें जे या एल शेप आकृति बनती है। अब ये टीलोसेंट्रिक में देख लो, साइंस में टीलो वर्ड होता है सिरे के लिए, टीलो यानी होता है सिरा, साइंस में टीलो का मतलब क्या होता है? सिरा। तो टीलोसेंट्रिक होता है सिरे पर, जब सेंट्रोमियर सिरे पर होगा तो वो टीलोसेंट्रिक, और सिरे के निकट होता है एक्रोसेंट्रिक। समझ गए? सिरे के जस्ट निकट होता है एक्रोसेंट्रिक। ये तो अपन ने डायग्राम से देख लिया इसको। अब इसके बाद में आप देखो गुणसूत्र के बाद में अपन पढ़ रहे हैं, मैंने आपको बताया था गुणसूत्र पर रेखाओं के रूप में कौन होते हैं? जीन। तो गुणसूत्र पर रेखाओं के रूप में जीन होते हैं ना, तो अब अपन जीन पढ़ रहे हैं। जीन का क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है, गुणसूत्र का, जीन का। जीन शब्द किसने दिया था? जॉनसन ने। जीन शब्द किसने दिया था? जॉनसन ने। ये एसएससी में क्वेश्चन आया हुआ है, जीन वर्ड देने वाले हैं जॉनसन। मेंडल का नाम आपने सुना होगा, मेंडल ने काम किया था आनुवांशिकी पर, और फादर ऑफ जेनेटिक्स भी कौन है? मेंडल। मेंडल ने जीन को क्या नाम दिया था? कारक। मेंडल ने जीन को कारक नाम दिया था। इतना आप समझ गए होंगे। आनुवांशिक लक्षणों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कौन है? जीन। ये मैंने आपको क्वेश्चन बताया भी था। अपने को जो आनुवांशिक लक्षण मिलते हैं ना माता पिता से, वो जीन से ही मिलते हैं। फिर अपन लिख रहे हैं, ये भी आया हुआ है एग्जाम में, एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना, एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना, one gene one enzyme hypothesis, एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना, इसको देने वाले कौन हैं? बीडल एवं टोटम, बीडल और टोटम। समझ गए क्या? एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना को देने वाले कौन हैं? बीडल और टोटम। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एक जीन में कितने एंजाइम होते हैं? एक एंजाइम होता है। और ये बीडल और टैटम ने किसके आधार पर बताया था? न्यूरोस्पोरा कवक के आधार पर बताया था। न्यूरोस्पोरा कवक पर इन्होंने कार्य करके बीडल और टैटम ने ये हाइपोथेसिस दिया था कि एक जीन में एक एंजाइम होता है। इतना समझ गए? आनुवांशिक लक्षणों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई जीन। मेरे साथ साथ बोला करो, आपके लिए ही मैं चार बार बोलती हूँ, अदरवाइज तो एक बार बताया और मेरा तो काम खत्म हो गया ना। फिर जीन शब्द देने वाले जॉनसन। मेंडल ने जीन को क्या नाम दिया था? कारक। और एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना को देने वाले बीडल और टोटम। किस पर काम किया था? न्यूरोस्पोरा कवक पर। कवक को क्या बोलते हैं? फंजाई, फफूंद बोलते हैं इसको। इतना आप समझ गए होंगे जीन के बारे में। अब देखो इसके बाद में अपन लिख रहे हैं जीन के कितने भाग होते हैं? तीन। जीन के तीन भाग होते हैं, कौन कौन से? देखो, एक तो होता है सिस्ट्रॉन। सिस्ट्रॉन जीन के तीन भाग होते हैं, सिस्ट्रॉन, रेकॉन और म्यूटॉन। सिस्ट्रॉन, रेकॉन और म्यूटॉन। सिस्ट्रॉन इसकी कैसी इकाई होती है? सिस्ट्रॉन तो होती है संरचनात्मक इकाई, स्ट्रक्चरल यूनिट। सिस्ट्रॉन है संरचनात्मक इकाई और सिस्ट्रॉन इसकी सबसे बड़ी इकाई भी होती है। मतलब टोटल मिला के बात यह है कि जीन के तीन भाग होते हैं, इन तीनों भागों से मिलकर ही जीन बनता है और जीन ने अपने कामों को इन तीन भागों में डिवाइड कर दिया है, तो तीन मिलकर के जीन के काम को करते हैं। इसका मेन काम क्या है? आनुवांशिक लक्षण देना, तो ये स्ट्रक्चरल यूनिट होती है। और अगर इनका आकार का कंपेरिजन पूछे ना आपसे तीनों में, तो सबसे बड़ा सिस्ट्रॉन होता है, उससे छोटा रेकॉन होता है, सबसे छोटी इकाई होती है म्यूटॉन। ये भी ध्यान रखना। अगर आकार का क्रम पूछे, सबसे बड़ा सिस्ट्रॉन, उससे छोटा रेकॉन, सबसे छोटा कौन सा होता है? म्यूटॉन। सिस्ट्रॉन इसकी स्ट्रक्चरल यूनिट होती है, मेन यूनिट होती है, सबसे बड़ी यूनिट होती है। रेकॉन होती है पुनर्योजन इकाई, रेकॉन है पुनर्योजन इकाई, रिकॉम्बिनेशन इकाई। और जो रेकॉन होती है ना, ये जीन विनिमय के लिए भी रेस्पॉन्सिबल होती है, ये जीन विनिमय के लिए भी रेस्पॉन्सिबल। अपने अंदर जो माता-पिता से एक लक्षण आते हैं ना, अपनी कुछ चीजें अपनी माँ से मैच होती हैं, कुछ पिता से मैच होती हैं, और भी घर वालों से जो लक्षण मिल रहे हैं वो सेल डिवीजन के दौरान जब जीन्स का एक्सचेंज होता है उससे नए लक्षण आते हैं। और जीन्स के एक्सचेंज को क्या बोलते हैं? जीन विनिमय, क्रॉसिंग ओवर। गुणसूत्रों के जीन्स का आदान प्रदान होता है कोशिका विभाजन के समय, उसको जीन विनिमय या क्या बोलते हैं? क्रॉसिंग ओवर। और ये रेस्पॉन्सिबल कौन सी इकाई है इसके लिए? रेकॉन। म्यूटॉन इकाई होती है, ये उत्तरदायी होती है उत्परिवर्तन या म्यूटेशन के लिए, म्यूटेशन के लिए या उत्परिवर्तन के लिए उत्तरदायी होती है। अब आप ये पूछोगे कि मैम उत्परिवर्तन क्या होता है? एलडीसी में आया था उत्परिवर्तन, वहां पे उत्परिवर्तन की डेफिनेशन लिखी हुई थी और आपको पहचान के बताना था कि किसकी परिभाषा है। उत्परिवर्तन क्या होते हैं? देखो, संतति या ऑफ स्प्रिंग या अपन जो संतान है अपने माता-पिता की, संतान के किसी भी लक्षण में आने वाले अचानक और वंशागत परिवर्तन, अपने किसी भी लक्षण में अचानक कोई भी परिवर्तन आता है और वो परिवर्तन यदि वंशागत रहता है ना, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाता है तो वो उत्परिवर्तन होता है। उत्परिवर्तन से हमेशा फायदेमंद लक्षण आए ये जरूरी नहीं है, उत्परिवर्तन फायदेमंद भी होते हैं, नुकसानदायक भी होते हैं। उत्परिवर्तन का कारण होते हैं जैसे एक्स किरणें, भौतिक कारण भी होते हैं, रासायनिक कारण भी होते हैं। एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें, स्ट्रेस, कई सारी चीजें हैं जो उत्परिवर्तन को उत्पन्न कर सकती हैं। तो उत्परिवर्तन की डेफिनेशन मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, लिख लो आप कॉपी में नोट कर लो। म्यूटेशन संतति या ऑफ स्प्रिंग के किसी भी लक्षण में आने वाले अचानक और वंशागत परिवर्तन ही क्या कहलाते हैं? उत्परिवर्तन। तो संतति में आने वाले, संतति में होने वाले अचानक या वंशागत परिवर्तन, संतति में होने वाले अचानक, मतलब अचानक से कोई नया लक्षण आता है और वो वंशागत भी होता है, संतति में होने वाले अचानक और वंशागत परिवर्तन क्या कहलाते हैं? उत्परिवर्तन कहलाता है। उत्परिवर्तन की खोज किसने की? ह्यूगो डी ब्रीज ने। ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है। उत्परिवर्तन की खोज किसने की है? ह्यूगो डी ब्रीज ने। और ह्यूगो डी ब्रीज ने उत्परिवर्तन को किसमें से खोजा था? तो इसने एक प्लांट में से खोजा था जिसका नाम है आइनोथेरा लेमार्कियाना। एक प्लांट है आइनोथेरा लेमार्कियाना। और आइनोथेरा लेमार्कियाना प्लांट को इवनिंग प्राइमरोज प्लांट प्लांट भी बोलते हैं, इसी को ही बोलते हैं इवनिंग प्राइमरोज। समझ गए क्या? तो म्यूटेशन संतति में होने वाले अचानक और वंशागत परिवर्तन होते हैं। इनकी खोज ह्यूगो डी ब्रीज ने आइनोथेरा लेमार्कियाना या इवनिंग प्राइमरोज प्लांट पर काम करते हुए की थी। इतना समझ गए? एक बार वापस सुन लो, वापस देखो। जीन जीन शब्द को देने वाले जॉनसन। मेंडल ने जीन को क्या नाम दिया था? कारक। एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना बीडल और टैटम। किस पर प्रयोग किया था? न्यूरोस्पोरा कवक पर। जीन के तीन भाग होते हैं, सिस्ट्रॉन, रेकॉन, म्यूटॉन। सबसे बड़ा सिस्ट्रॉन, उससे छोटा रेकॉन, सबसे छोटा म्यूटॉन। और फिर म्यूटेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है म्यूटॉन। और म्यूटेशन क्या होते हैं? ऑफ स्प्रिंग में होने वाले अचानक और वंशागत परिवर्तन उत्परिवर्तन कहलाते हैं। उत्परिवर्तन की खोज ह्यूगो डी ब्रीज ने आइनोथेरा लेमार्कियाना प्लांट पर काम करते हुए की थी। इतना समझ गए? इसके बाद में अपन एक जीन का टाइप पढ़ रहे हैं, jumping gene. Jumping gene RS pre में पूछा हुआ है। जंपिंग जीन क्या होते हैं? पहली बात तो जंपिंग जीन की खोज किसने की है? जंपिंग जीन की खोज की है बारबरा मैक्लिनटॉक ने। जंपिंग जीन की खोज बारबरा मैक्लिनटॉक ने की है। और किसमें से की है? बारबरा मैक्लिनटॉक ने मक्का में से की है। जंपिंग जीन की खोज बारबरा मैक्लिनटॉक ने किसमें से की है? मक्का में से। नॉर्मली जो जीन्स होते हैं ना, वो गुणसूत्र पर एक स्थान पर रहते हैं। जंपिंग जीन नाम से ही पता चल रहा है, ये गुणसूत्र पर जंप लगाते रहते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जंप लगाते रहते हैं, इसलिए इनको ट्रांसपोजोन, इनका ही एक और नाम है ट्रांसपोजोन या परिवर्तनशील अवयव कहते हैं। इनको ट्रांसपोजोन या परिवर्तनशील अवयव कहते हैं। समझ गए क्या? जंपिंग जीन की खोज किसने की? बारबरा मैक्लिनटॉक ने। किसमें से की थी? मक्का में से। और जंपिंग जीन क्या होते हैं? गुणसूत्रों पर जंप लगाते रहते हैं, एक गुणसूत्र से दूसरे गुणसूत्र पर भी पहुंच जाते हैं, और इन्हीं को ही क्या कहते हैं? ट्रांसपोजोन या परिवर्तनशील अवयव। मक्का का वैज्ञानिक नाम भी याद कर लो। मक्का का वैज्ञानिक नाम है जियामेज।
मक्का का वैज्ञानिक नाम जियामेज। इतना समझ गए क्या? तो ये अपन ने किसके बारे में पढ़ा है? जीन्स के बारे में। फिर मैंने आपको लंबी लाइन बताई थी ना, ऐसे केंद्रक के अंदर कौन होते हैं? गुणसूत्र, गुणसूत्र पर रेखाओं के रूप में जीन, जीन किसके बने होते हैं? डीएनए के। डीएनए से क्या बनता है? आरएनए, आरएनए से क्या बनता है? प्रोटीन। प्रोटीन किसकी तरह काम करती है? एंजाइम की तरह। और एंजाइम का काम क्या है? सभी उपापचयी क्रियाओं को संपन्न करवाना। याद है क्या कुछ? पढ़ा करो, मेरे साथ साथ रिवाइज किया करो। पढ़ने का तरीका मैंने आपको एक दिन पहले भी बताया था। ऐसा नहीं है कि आज मैंने गुणसूत्र का जो पढ़ाया था आप वहां से ही स्टार्ट करोगे। यदि आप ऐसे पढ़ते हो तो ये बिल्कुल बेकार तरीका है और इससे आप लास्ट में आपको बहुत दिक्कत होगी। अगर आपने ज-, गुणसूत्र से पढ़ोगे ना तो जब सेल खत्म होगी ना उस दिन ये भी याद नहीं रहेगा कि सेल में फर्स्ट डे क्या पढ़ा था। आपकी ड्यूटी ये है कि आप पहले पेज से देखा करो, पहले पेज से देखो कि क्या-क्या पढ़ा था। चाहे आप उसको बहुत अच्छे से मत याद करो, लेकिन आप उसको अपनी नज़रों में से बार-बार निकालते रहो कि ये पहले दिन ये पढ़ा, फिर प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल आई थी, फिर माइटोकॉन्ड्रिया, फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ऐसे। और सबसे पहली बात तो कॉपी का जो पहला पेज होता है ना, उस पर सेल जैसे आपने लिखना शुरू किया तो पहले सेल का इंडेक्स बना लो कि भाई अब सेल में ये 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 चीजें अपन पढ़ते जा रहे हैं और अब अपन गुणसूत्र पे आए हैं, उसके बाद में अपन जीन पढ़ेंगे। जैसे किताब में इंडेक्स नहीं आता है क्या? गाइड में इंडेक्स आता है, स्कूल के बच्चों की किताब में इंडेक्स आता है। तो आप हर टॉपिक का डिस्क्राइब करके अच्छे से मतलब लिखो पूरा। सेल में अपन ने अब ये माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ी, फिर ये पढ़ा, फिर ये पढ़ा। तो लास्ट में ऐसा हो कि आपने चीजें इतनी पढ़ ली हो कि आप इंडेक्स को देख के ही रिवाइज कर लो। एग्जाम में जाते समय इंडेक्स को देख के ही आपको सारा याद आ जाए कि इस इस पे क्या-क्या लिखा हुआ था। और इतना तब आपको याद आएगा जब आपने मेरी बात को ये फॉलो किया है कि अपने को पहले पेज से ही पढ़ना है। पहले पेज से उसको नजरों से निकालो कि भाई ये है, ये है, ये चीजें हैं, और फिर आप गुणसूत्र से याद कर लो। और डेली ऐसा नहीं कर पा रहे, अभी तो फ्री हो भाई, आप घर पे बैठ के पढ़ रहे हो, कोचिंग आने जाने का आपका टाइम भी बच रहा है, वैसे आपके दो तीन घंटे आने जाने में भी तो खराब होते थे ना, तो उसका यूटिलाइज करो। और डेली भी नहीं कर पाते हो तो संडे को तो कम से कम शुरू से रिवाइज करो। और ऐसा हर सब्जेक्ट में होना चाहिए, तब जाके कुछ होगा। ऐसे नहीं होगा कि जीन से पढ़ना ही शुरू कर दिया, फिर लास्ट में तो पता ही नहीं रहेगा पहले दिन क्या पढ़ा था, फिर आपको दिक्कत होगी लास्ट में रिवीजन करने में। तो एक बर्बादी का कारण ये भी रहता है, तो कारण को अभी के अभी सुधार कर लो। देखो जीन के बाद में अपन पढ़ रहे हैं न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक अम्ल। और न्यूक्लिक अम्ल की खोज की थी फ्रेडरिक मिशर ने। Discovery of nucleic acid, nucleic अम्ल को खोजने वाले हैं फ्रेडरिक मिशर।
न्यूक्लिक अम्ल की खोज की थी फ्रेडरिक मिशर ने। किसमें से की थी? तो इसने की थी मवाद या पस सेल्स में से की थी, मवाद या पस सेल्स में से की थी। और इसने ना न्यूक्लिक, न्यूक्लिन नाम दिया था, इनको न्यूक्लिक एसिड नाम नहीं दिया था, न्यूक्लिन नाम दिया। न्यूक्लिन नाम किसने दिया था? फ्रेडरिक मिशर ने। और न्यूक्लिक एसिड नाम तो इनको दिया था अल्टमान ने। अल्टमान नाम पहले आया था क्या? अब बताओ, अब आपने मेरी बात को फॉलो किया होता ना और कॉपी को शुरू से देखा होता तो आपको तुरंत याद आ जाता। अल्टमान कहाँ पर आया था? हाँ हाँ याद करो, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? अल्टमान ने। और क्या नाम दिया था? बायोप्लास्ट। अब इतना आपको तब याद होगा जब आपका अभ्यास है। अल्टमान ने इनको क्या नाम दिया था? न्यूक्लिक अम्ल नाम दिया था। और इसने न्यूक्लिक अम्ल नाम क्यों दिया था? न्यूक्लिक अम्ल नाम दिया न्यूक्लिक एसिड की अम्लीय प्रकृति के कारण, ड्यू टू एसिडिक नेचर, अम्लीय प्रकृति के कारण, न्यूक्लिक अम्ल की अम्लीय प्रकृति के कारण ही इनको न्यूक्लिक एसिड नाम दिया था अल्टमान ने। इतना समझ गए? खोज तो फ्रेडरिक मिशर ने की थी, किसमें से की थी? मवाद या पस सेल्स में से की थी। न्यूक्लिन, न्यूक्लिन नाम दिया था। मवाद या पस सेल्स क्या होती है? जब लग जाती है ना तो सर्जिकल पट-, पट्टी बांधते हैं, तो सर्जिकल पट्टी की जो कोशिकाएं लग जाती है तो पस नहीं पड़ जाता है क्या? मवाद पड़ जाता है ना। तो उन सर्जिकल पट्टी की कोशिकाओं में से ही इस फ्रेडरिक मिशर ने न्यूक्लिक एसिड को खोजा था और उनको न्यूक्लिन नाम दिया था। न्यूक्लिक एसिड नाम तो अल्टमान ने दिया था, किसके कारण से? अम्लीय प्रकृति के कारण, ड्यू टू एसिडिक नेचर। और न्यूक्लिक एसिड कितने प्रकार के होते हैं? तो न्यूक्लिक एसिड दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? एक तो होता है डीएनए और एक कौन सा होता है? आरएनए। तो न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार के होते हैं, एक तो डीएनए और एक आरएनए। अब ये तो नाम पते तो जानते भी होंगे ना आप इनके। तो डीएनए का पूरा नाम तो है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल। और आरएनए का पूरा नाम क्या है? आरएनए का पूरा नाम है राइबोज न्यूक्लिक अम्ल, राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। डीएनए का पूरा नाम तो है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल, आरएनए का पूरा नाम है राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। डीएनए के घटक या कंपोनेंट्स, ये तो इनकी फुल फॉर्म है, deoxyribose nucleic acid and ribose nucleic acid. और इसके घटक मतलब कंपोनेंट्स मतलब अपन ये लिख रहे हैं कि डीएनए किससे मिलकर बना है, आरएनए किससे मिलकर बना है। डीएनए किससे मिलकर बना है तो भाई देखो इसमें क्या होती है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा, डीऑक्सीराइबोज शर्करा, डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है। और आरएनए में कौन सी शर्करा होती है, तो आरएनए में होती है राइबोज शुगर, राइबोज शर्करा होती है। अब आपका कल का सवाल बताती हूँ मैं आपको। आपको ये बताना है कि राइबोज और डीऑक्सीराइबोज शर्कराओं में कितने कार्बन होते हैं, कितने कार्बन वाली शर्कराएं हैं। ये आपके लिए कल का सवाल मतलब आज का सवाल है और आपको आंसर देना है। मैं आपको कल बताऊंगी, आप कमेंट बॉक्स में आंसर देना। राइबोज व डीऑक्सीराइबोज में कितने कार्बन होते हैं, कितने कार्बन वाली शर्कराएं हैं। देखो फर्स्ट तो है डीऑक्सीराइबोज शर्करा, ये होती है राइबोज शर्करा। फिर इसमें सेकंड होता है फॉस्फेट समूह, इसमें भी फॉस्फेट समूह और इसमें भी होता है फॉस्फेट समूह, दोनों में फॉस्फेट समूह होते हैं। फॉस्फेट समूह क्यों होता है वो मैं आपको बताऊंगी, अभी तो स्टार्ट किया है ना, डीएनए में पूरी एक दिन की क्लास लगेगी तब जाके डीएनए कंप्लीट होगा। डीएनए अपने आप में एक टॉपिक है और वो माइक्रोबायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी के अंदर तो डीएनए और आरएनए पे किताब आती है भाई, एक पूरी बुक आती है। इसके अंदर फिर एक थर्ड क्या होता है दोनों में, नाइट्रोजनी क्षारक, नाइट्रोजनी बेसेज होते हैं। एक तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा, इसमें राइबोज शर्करा, इसमें फॉस्फेट समूह, इसमें फॉस्फेट समूह, इसमें नाइट्रोजनी क्षारक और इसमें भी नाइट्रोजनी क्षारक, नाइट्रोजनी बेसेज होते हैं ना, नाइट्रोजनी क्षारक। समझ गए? अब अपन ये पढ़ेंगे कि नाइट्रोजनी क्षारक क्या होते हैं। इतना तो आप समझ गए। नाइट्रोजनी क्षारक देखो शॉर्ट में लिख रही हूं यहाँ पर नाइट्रोजनी बेसेज और यहाँ पर लिख रही हूँ नाइट्रोजनी बेसेज। नाइट्रोजनी क्षारक कितने प्रकार के होते हैं? दो। कौन कौन से? प्यूरीन और पिरामिडिन, प्यूरीन और पिरामिडिन। और आरएनए में भी नाइट्रोजनी क्षारक दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है प्यूरीन और एक होता है पिरामिडिन, प्यूरीन और पिरामिडिन।
तो दोनों में दो प्रकार के नाइट्रोजनी क्षारक हो गए, एक तो प्यूरिन और एक पिरामिडिन। प्यूरिन कौन कौन सी होती है? तो प्यूरिन होती है एडिनिन, गवानिन। प्यूरिन कौन सी होती है? एडिनिन, प्यूरिन होती है एडिनिन और गवानिन। और प्यूरिन तो एडिनिन गवानिन हो गई ना। पिरामिडिन होती है थाइमिन और साइटोसिन। पिरामिडिन होती है थाइमिन और साइटोसिन, थाइमिन और साइटोसिन। समझ गए क्या? प्यूरिन तो होती है एडिनिन गवानिन, पिरामिडिन होती है थाइमिन और साइटोसिन। अब प्यूरिन दोनों में सेम होती है, यहाँ भी वही होगी एडिनिन और गवानिन। एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है, आरएनए में थाइमिन के स्थान पर कौन सा क्षारक होता है? तो आरएनए में थाइमिन के स्थान पर कौन सा क्षारक होता है? यूरेसिल। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। और साइटोसिन तो सेम होगा ही सही यहाँ पर भी। और यूरेसिल का सिंबल तो यू, साइटोसिन का सिंबल होता है सी। देखो तो एक तो नाइट्रोजन डीऑक्सीराइबोज शर्करा हो गई, इधर राइबोज शर्करा हो गई, फॉस्फेट समूह हो गया, इधर भी फॉस्फेट समूह हो गया, इसमें भी नाइट्रोजनी बेसेज, इसमें भी नाइट्रोजनी बेसेज, प्यूरिन पिरामिडिन। प्यूरिन कौन सी होती है? Adenine guanine, thymine cytosine. RNA में थाइमिन के स्थान पर कौन सा क्षारक होता है? यूरेसिल। इतना समझ गए होंगे आप। क्वेश्चन एक ये भी आता है एग्जाम में, डीएनए और आरएनए में भिन्नता किसमें होती है? डीएनए और आरएनए में भिन्नता। अब देखो शुगर दोनों में क्वेश्चन ये तो मैंने आपको कल के लिए दिया है ना, तो आज नहीं बताऊंगी शुगर के बारे में। दोनों में फॉस्फेट समूह इक्वल है, दोनों में नाइट्रोजनी बेसेज में प्यूरिन इक्वल है, पिरामिडिन में डिफ्रेंसिएशन है, बाकी प्यूरिन सेम है, फॉस्फेट समूह सेम है। अब एक बात बताती हूँ आपको, जब विकास हुआ था ना, जब सेल का भी तो भाई कभी ना कभी तो सेल भी तो बनी होगी ना, तो विकास के दौरान साइंस में उस विकास को इवोल्यूशन बोलते हैं, जैव विकास, इवोल्यूशन, सजीवों का विकास, मनोविज्ञान वाला विकास नहीं बोल रही हूँ यहाँ पर, सजीवों का विकास कहलाता है जैव विकास, इवोल्यूशन। इवोल्यूशन के दौरान आरएनए पहले आया था, डीएनए बाद में आया है। राइबोज शर्करा पहले बनी थी, डीऑक्सी, ये मैं जो बोलती हूँ ना वो चीजें भी ध्यान रखा करो, ये एग्जाम में मिलेंगे आपको क्वेश्चन, जरूरी नहीं हर चीज लिख लिख के बताऊं, जो बोलती हूँ उसको नोट कर लिया करो। विकास के दौरान आरएनए पहले आया था, डीएनए बाद में आया है। राइबोज शर्करा पहले बनी थी, डीऑक्सीराइबोज शर्करा राइबोज शर्करा से बनी है।
सिंपल चीजें पहले आई ना, सिंपल से कॉम्प्लेक्स बने ना। अब मोबाइल जो आएंगे वो पहले वाले से एडवांस आएंगे ना, गाड़ी जो आएगी पहले से एडवांस आएगी, टीवी आएगी पहले से एडवांस। पहले आपको पता है ना कैसा टीवी आता था, अपने घर में कोने में इतनी बड़ी टीवी होती थी और इतनी जगह घेरती थी। आजकल फिर वो फ्लैट आई और फिर फ्लैट से भी फिर ऐसी आ गई, दीवार पे लगा लो, जगह वगह कोई घिरने की जरूरत नहीं है। तो एडवांस चीजें आ रही है ना। तो पहले आरएनए आया था, आरएनए से बना था डीएनए। और विकास के दौरान एक और चीज याद रखना, माइटोकॉन्ड्रिया जो है ना, इसकी ओरिजिन, ये सेल ही चल रहा है अभी तो मैं आपको बता देती हूँ। माइटोकॉन्ड्रिया की उत्पत्ति किससे मानी गई है? माइटोकॉन्ड्रिया की उत्पत्ति मानी गई है बैक्टीरिया से या जीवाणु से या प्रोकैरियोटिक सेल से, क्योंकि मैंने आपको बताया ना सिंपल चीजें पहले आई हैं, प्रोकैरियोटिक सेल पहले बनी, यूकैरियोटिक सेल बाद में बनी। ये माइटोकॉन्ड्रिया अपने अंदर होती है ना, ये तो एडवांस सेल का फीचर है। तो माइटोकॉन्ड्रिया की उत्पत्ति किससे मानी गई है? बैक्टीरिया से मानी गई है। और इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है दोनों का डीएनए सेम है, डीएनए सिमिलर होता है। और किसी का भी आइडेंटिफिकेशन किससे माना जाता है? डीएनए से। भाई आपकी पहचान किससे? अभी आपकी उत्पत्ति आपकी माता-पिता से हुई है, ये पहचान किससे होगी? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग ली जाएंगी ना, आपको फिंगरप्रिंट्स लेंगे तो आइडेंटिफिकेशन डीएनए से होता है। माइटोकॉन्ड्रिया की उत्पत्ति बैक्टीरिया से मानते हैं क्योंकि दोनों का डीएनए सिमिलर होता है। बैक्टीरिया के अंदर भी सर्कुलर डीएनए है, माइटोकॉन्ड्रिया में भी सर्कुलर डीएनए है। याद हो तो मैंने आपको बनवाया था, जब माइटोकॉन्ड्रिया का चित्र बनाया था तो मैंने उसमें सर्कुलर डीएनए बनाया था। तो बैक्टीरिया में भी सर्कुलर डीएनए होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में भी सर्कुलर डीएनए होता है। और माइटोकॉन्ड्रिया का ओरिजिन किससे माना गया है? बैक्टीरिया से माना गया है। इतना आप समझ गए। अब राइबोज डीऑक्सीराइबोज शर्करा का चित्र अपन कल बनाएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।